दोस्तों नवश्कार आज हम बात करेंगे मद्यप्रदेश भूराज सहिता की धारा 131 के बारे में तो आईए जान लेते हैं क्या है विधी की भाषा में धारा 131 131 की उबधारा 1 में आया है इस बारे में कि कोई खेती हर अपने खेतों पर या दखल रहित भूमी पर या ग्राम की चारा गाहों पर मान्यता प्राप सडकों पथों या सारवजनिक भूमी पर से जिसके अंतरगत वे सडकें तथापत हैं जो धारा 242 के अधिन तैयार किये गए ग्राम के वाजिब उल अर्ज में अभिलिकित है न होकर अन्यता किसी मार्ग द्वारा पहुँचेगा या इस बारे में कि वह किस इस्त्रोत से या किस जल सारणी से अपने लिए जल प्राप्त कर सकेगा या किस जल सारणी से अपने खेतों में जल निकासी कर सकेगा कोई विवाद उद्भुत होने की दशा में तेसिलदार इस्थानी जाच करने के पश्चाद प्रत्यक मामले विश्यक पूर्व रूडी के प्रती निर्देश करके तथा सम्मंदित समस्त पक्षकारों की सुविधा का सम्यक ध्यान रखते हुए उस मामले को विनिशित कर सकेगा मद्यप्रदेश भुराज सहिता की धारा 131 की उपधारा दो यह कहती है कि तहसिलदार जाच के किसी प्रक्रम पर यदि उसकी राय में मामले के तथ्यों तथा परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए एसा अनुतोष प्रदान करना आवश्यक है तो वह उपधारा एक में के विवाद के अधिन किसी मामले के संबन्द में तुरंत अनुतोष प्रदान करने का अंतरिम आदेश पारित कर सकेगा इसमें आगे परंतु में आया है परंतु ऐसा अन्तरिम आदेश आदेश की तारिक से नब्बे दिन के अवसान हो जाने पर यदि पूर्व में समाप्त नहीं किया गया है तो वह स्वता समाप्त हो जाएगा दोस्तों विधी की बाशा बड़ी कठिन बाशा होती है इसलिए इसको समझना हर व्यक्ति के बस की बात नहीं होती है इसलिए इस धारा में जो लिखा हुआ है उसको मैं संक्षिप्त में अपनी बाशा में आपको बताना चाहता हूँ कि धारा 131 में इस बात का जिक्र किया गया है कि यदि किसी व्यक्ति की नीजी भूमी पर जाने के लिए यदि कोई रास्ता है और उस रास्ते को किसी भी व्यक्ति के द्वारा अवरुद कर दिया जाता है तो ऐसे अवरोद के खिलाब धारा 131 के तहट कार्यवई की जा सकती है साथ ही यदि कोई जल सारणी अर्थात जिसे गाउं में कोई खाई खोदी जाती है कोई नाला होता है उसके बहाव को किसी व्यक्ति के द्वारा अवरुद कर दिया जाता है या उसको दूसरी तरफ मोड कर किसी अञ्य व्यक्ति के खेत में से या अञ्य इस्थान से उसको पानी निकालने के लिए मोड दिया जाता है तो ऐसी इस्थिती में उस अवरोद को समाप्त करने के लिए या उस बाधा को हटाए जाने के लिए हम तेसिलदार महोदय के समक्ष आवेदन पत्र पेश कर सकते हैं एक महत्पून बात और है दोस्तों कि कई लोगों को इस बात की जान करी नहीं है कि यदि उनकी जलसारणी या मार्ग को अवरुद किया है तो वे आवेदन कहाँ पेश करें तो इसके लिए दोस्तों धारा 131 मद्यप्रदेश भूरा सहिता के अंतरगत आवेदन तेसिलदार महोदय या नायब तेसिलदार महोदय के समक्ष प्रस्तुद किया जा सकता है अब दोस्तों आवेदन के सलगन आवश्यक दस्तावेच कौन-कौन से दस्तावेच पेश करना चाहिए तो इसमें पहला है आवेदक की भूमी का खसरा एवं किश्तबंदी खतोनी नमबर दो है आवेदक की भूमी का नक्षा नमबर तीन है अनावेदक की भूमी नीजी है तो उसकी भूमी का खसरा है येवम किश्टबंदी खतोनी नमबर चार जहां व्यावधान हुआ है उस जगह का नक्षा अर्थात येदि आपका मार्ग अवरुद हुआ है उस जगह का नक्षा या जलसारणी के पानी की निकासी को अवरुद किया गया है तो उस इस्थान का नक्षा भी आपको सलगन पेश करना है. पांचवा है, नज्री नक्षा भी सलगन पेश कर सकते हैं. अब दोस्तों, आविदन पेश होने की प्रक्रिया पूर्ण यदि हो जाती है, तो उसके बाद में फिर आगे की क्या प्रकरिया रिगती है? तो दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यदि आवेदन पत्र पेश हो चुका है तो उसके पश्चा तेसिलदार महोदै या नायब तेसिलदार महोदै अनावेदक जिन्ने की मार्ग को अवरुद किया है या जलसारणी को अवरुद किया है उसके मार्ग को अवरु अपने जवाब पेश करता है फिर जवाब के पष्याद तेसिलदार महोगय मोक्ये पर मोका निरिक्षिन करते हैं और तत पष्याद अर्थाथ उसके बाद उस प्रकरण में अंत्रिम आदेश पारिद के जाने की समभावना बनती है यदि तेसिलदार महोदय को उचित लगता है तो तेसिलदार महोदय वेकलपिक मार्ग के रूप में भी मार्ग दिलवा सकते हैं या जो मार्ग अवरुद किया गया है उसको जब तक की प्रकरण का निराकरण नहीं होता है तब तक के लिए खुला रखे जाने के लिए भी अंतरीम आदेश पारित कर सकते हैं जब अंतरीम आदेश पारित हो जाता है तो उसके पश्चात दोनों पक्षों की ओर से गवई होती है उनका प्रती परिक्षन होता है उसके पश्चात जो भी व्यक्ति अपने प्रकरण में ठोस प्रमान पेश करता है उस व्यक्ति के पक्ष में उस प्रकरण का फेसला होता है अंत्रिम आदेश के संबन्द में एक बात और मैं आपके समक्ष इसपश्ट कर देना चाहता हूँ दोस्तों कि अंत्रिम आदेश और अंत्रिम आदेश में बहुत अंतर होता है इसलिए कई पक्षकार अंतरीम आदेश यदी उनके पक्ष में हो जाता है तो उसके पश्यात उनका जो इंट्रेस्ट अर्थात प्रकरण में रुची कम हो जाती है और वो प्रकरण के प्रती फिर ध्यान नहीं देते हैं तो मेरा सभी से आग्रह है कि अंतरीम आदेश जो रहता है वह केवल जब तक वह प्रकरण चलता है या जैसा कि मध्यप्रदेश भूराज सहिता की धारा 131 की उपधारा 2 के परंतुक में आया है कि वह अंतरीम आदेश केवल 90 दिन के लिए ही रहता है और उसके पश्यात स्व लेना चाहिए आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों अगले वीडियो में नई जानकरे लेकर फिर पस्तित होंगा इसलिए मेरा आपसे निवेदन है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी धन्यवाद जय हिन जय भारत